Hello dear students, parents and guardians, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नया एकेडमिक सेशन 2023-24 स्टार्ट हो चुका है। नई क्लास, नई बुक्स, नई ड्रेसेस, बच्चों ने स्कूल जाना शुरू कर दिया है और उसी के साथ शुरू हो गए हैं olympiad exams के नोटिफिकेशन आने। इस कंटेक्स्ट में सबसे पहले जिसका नोटिफिकेशन आया है उस ओलंपियाड का नाम है Unified Council Olympiad. ठीक है, तो Unified Council Olympiad के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा कौन कौन से ओलंपियाड कंडक्ट कराता है और कब से है, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्टेड है। आपने क्या करना है, आपने unified council dot com इस वेबसाइट पे जाना है। जैसे ही ये वेबसाइट आप खोलेंगे कुछ इस तरह का पेज आपको दिखेगा और जब आपको ये पेज दिखे तो आपने सिंपली यहाँ पे क्लोज कर देना है। यहाँ पे आप क्लोज करेंगे तो click here for click here to register for Unified Council Olympiad 23-24। ठीक है, इनके जो ओलंपियाड हैं वो चार तरह के ओलंपियाड के लिए रजिस्ट्रेशन अभी ओपन हुआ है। UCO unified cyber olympiad, UIE unified international English olympiad, UIM unified international mathematics olympiad और nstse, nstse नहीं है ये, ठीक है, ये है nstse, इनका अपना नाम है national level science talent search examination. इनके बारे में डिटेल इन्हीं की वेबसाइट में दी हुई है। इनकी वेबसाइट में जैसे वन बाय वन आप खोलेंगे तो जैसे सबसे पहले मैंने खोला है nstse का national level science talent search examination. यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक कर सकते हो। बाकी सब डिटेल्स हैं, थोड़ी थोड़ी डिटेल मैं इनके बारे में बता देता हूँ आपको और सेपरेट वीडियोस बना दूंगा अलग अलग टेस्ट के बारे में। इसमें आप अगर ध्यान से देखें तो ये साइंस और मैथ्स और रीजनिंग का कंबाइंड एग्जाम है। कौन कौन सी स्टूडेंट क्लास के स्टूडेंट्स के लिए, फर्स्ट से लेकर टेंथ तक के लिए है। अगर आप मेरा पिछला वीडियो भी देखेंगे जिसमें मैंने ओलंपियाड के बारे में बताया है तो Unified Council फर्स्ट से टेंथ तक के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराता है। इसकी एग्जामिनेशन जनवरी है, 28 जनवरी 2024, उस दिन संडे है। ठीक है, इसको आप ऑनलाइन दे सकते हैं। इसका 15 डेज पहले आपको प्रोसीजर बता दिया जाएगा एग्जाम का क्या है और रिजल्ट जो है 45 डेज आफ्टर एग्जाम डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। इतनी जल्दी ये रजिस्ट्रेशन क्यों करा रहे हैं, जिससे कि आप इसके बारे में अवेयर हो जाएं और इसकी प्रिपरेशन कर पाएं। ठीक है, एग्जाम जनवरी में लेना ही ठीक है क्योंकि तब तक आप प्रेजेंट क्लास का सिलेबस कंप्लीट कर चुके होंगे या करने वाले होंगे। ठीक है, तो अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, बहुत अच्छा टाइम है आपके पास अगर आप कोई भी olympiad exam देना चाह रहे हैं। इनकी जो फीस है वो 354 रहेगी इंक्लूडिंग जीएसटी। 354 मतलब 300 फीस है, 54 जीएसटी है। इसमें आपकी एग्जामिनेशन फी है, जो परफॉर्मेंस रिपोर्ट ये देंगे वो है, दो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको दे देंगे, ई बुक, सक्सेस स्टोरीज एटसेट्रा ये आप लोगों को दे देंगे। एग्जाम का जो पैटर्न है, 40 नंबर के क्वेश्चन आएंगे क्लास वन के लिए, क्लास टू के लिए, क्लास थ्री से टेन के लिए 60 हैं। ये सब इन्होंने लिखा हुआ है, ये मैं आपको डिफरेंट वीडियो में बता दूंगा। इसका सिलेबस और प्रीवियस ईयर पेपर अगर आप देखना चाहें तो हमारी ऐप में भी मिल जाएगा, उसमें ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंपॉर्टेंट बात कि इसके लिए नेशनल अचीवर्स के लिए अवार्ड क्या रखा है, जो टॉप रैंकर्स हैं या two top ranker each class है उनको पच्चीस हजार रुपये और एक टैबलेट पीसी मिलेगा plus a memento to each. और ये रैंकर्स रैंकर्स को दो हजार रुपये का प्राइज मिलेगा, इस रैंकर्स को मेडल सर्टिफिकेट और इसका सब्सक्रिप्शन मिलेगा इतने रुपए का।
ठीक है, ये बात हुई nstse की। उसके बाद अगर आप देखेंगे मैथ्स की बात करेंगे तो यूनिफाइड इंटरनेशनल mathematics olympiad, इसकी भी फर्स्ट से टेंथ तक के लिए स्टूडेंट इसको दे सकते हैं। फोर्थ फरवरी 2024 को इसका एग्जाम है और इसमें भी तीन सौ चौवन रुपये की फ़ीस है, वही आपको कुछ कुछ चीज़ें मिलेंगी। ये इन्होंने लिखा हुआ है कौन कौन से क्वेश्चंस आएंगे, मैथमेटिक्स, लॉजिकल रीजनिंग आएगा, इसमें क्रिटिकल थिंकिंग भी आएगा। और इसका भी अगर आप प्राइस देखेंगे तो प्राइस इसका अच्छा खासा है। इसमें अगर आप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक ईच क्लास में लेके आते हैं तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ और एक टैबलेट पीसी मिलेगा, प्लस एक मोमेंटो मिलेगा। तो आपको लगता है कि हाँ भाई आपके मैथ्स में मसल है तो ज़रूर इसको ट्राई करो। ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, आप घर के कंफर्ट पे भी दे सकते हो। सेम ये UIMO का यहाँ पे सिलेबस वगैरह दिया हुआ है, आपको चाहिए होगा तो हमारी ऐप में भी अवेलेबल है, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ठीक है, सिमिलरली ये इंग्लिश वाला है, ये भी फर्स्ट से टेंथ के लिए, ये ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी दो हज़ार चौबीस को है। ठीक है, और इसमें एग्जामिनेशन में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं, आपको लगता है आपकी इंग्लिश अच्छी है, तो आपको यहाँ पे कुछ अच्छा मिलने वाला है। टेन थाउजेंड रुपीज़ का इनाम मिलेगा फर्स्ट रैंकर को, फिर सेवेंटी फाइव हंड्रेड, फिर फाइव थाउजेंड का और मोमेंटो। तो ये भी एक ट्रेन क्रॉस हो गई है <laughs> तो ठीक है, ट्रेन की आवाज़ भी आप एंजॉय करो, I am not going to edit this. ठीक है, और सिमिलरली unified cyber olympiad है, अगर आपको लगता है कंप्यूटर्स और मैथ आपकी अच्छी है तो आप cyber olympiad भी दे सकते हैं। सेवन्थ जनवरी को सबसे पहले cyber olympiad होगा, सेवन जनवरी को Unified Council का, और ये भी वो ऑनलाइन ही होगा। ठीक है, और इसकी भी थ्री फिफ्टी फोर रुपीज़ फीस है और इसमें जो अवार्ड है ten thousand, seventy five hundred, five thousand का है। तो ओलंपियाड इसलिए आते हैं कि आप अपने कॉन्सेप्ट टेस्ट कर सको, आप अपनी फ्यूचर कंपटीशन की प्रैक्टिस कर सको। तो मुझे लगता है कि अगर आपका बजट अलाउ करता है इनकी फीस पे करने के लिए तो आपको ये ओलंपियाड देना चाहिए, और अगर देना है तो इसका रजिस्ट्रेशन चाहे बाद में भी कभी कर लेना, लेकिन इसकी प्रिपरेशन आप अभी से स्टार्ट कर सकते हो। और अगेन हमारी ऐप में इसके आपको सैम्पल पेपर सिलेबस मिल जाएंगे, वो आप वहां से देख सकते हो, अदरवाइज इनकी वेबसाइट पर भी पड़ा हुआ है। तो नए सेशन के लिए ऑल द बेस्ट, ओलंपियाड की प्रिपरेशन के लिए ऑल द बेस्ट, और आपके ब्राइट फ्यूचर के लिए वेरी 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 बेस्ट।